तो प्रमुख बिंदु जो हमारे सध्याय का होगा वह है इटली के नगरों का पुनरुथान जिसका मैंने भी जिक्र किया कि इटली के जो नगर थे जिनोवा, फ्लॉरेंस, रोम, पडुआ, आदी-आदी ये जो शहर वेनिस, ये जो शहर थे ये शहरों का पुनर जन्म हुआ पुनरुथान हुआ, मैंने बताया आपको ये शहर इस समय प्रारम नहीं हुए, प्रारम ये तो रोमन सब्विता के समय के शहर हैं, लेकिन अब एक तरीके से वे अंदकार युग में सुपता वस्था में चले गया थे, इनकी कोई अहमियत नहीं थी, पर आधनिक युग मे याने चौदवी शताब्दी के होते होते, इनका पुनरुथान होता है, कैसे क्या होता है, इसको हम देखेंगे, दूसरा मुद्दा जो हम जानेंगे वो है विश्वद्याले और मानवतावाद, अथत विश्वद्याले के बीच में क्या परसपर संबंद थे, अब हम विश्वद्याले की बात करते हैं, अर्थात, ये वो काल आ गया है, जब शैक्षनिक केंद्र अपनी पुरानी महत्ता वापस पाने लगे थे, रोमन सभिता के समय जो जो लोग शिक्षा के क्षित्र में जो अहम योगदान दे रहे थे, उसके बारे में फिर से चर्चा ह उनी शुरू हो गई थी, तो इसलिए पुनर जन्म कहलाता है, इसलिए पुनर थान कहलाता है, इटली के नगरों के पुनर थान के कारणों में, जो कई कारण है, उसमें एक कारण ये भी है, कि विश्वद्याले के, जो विश्वद्याले का जो गौरों था, वो वापस आता मानवतावाद विश्व द्याले का जो मूल केंदर होता है शिख्या में वह पूर में धर्म था धर्म या धर्म संबंदी बातें अब यहाँ पे एक नई विचारधारा मानवतावादी विचारधारा सामने आती है जिस पे हम चर्चा करेंगे और उसी से संबंदित है अगला जिसका हम अध्यान करेंगे पढ़ेंगे वो है इतिहास का मानवतावादी दृष्टिकोन क्या था मानवतावादी दृष्टिकोन क्या है मानवतावादी नजरिया क्या है वह नजरिया पुराने नजरिये से कैसे अलग था और कैसे इस बदले हुए नजरिये ने जिसे मानव मुतावादी नजरिया कहते हैं कैसे इसने यॉरोप के आधनी की करण में बदलती हुई पंपराओं को प्रभावित किया उसके बाद अगला बिंदु होगा विज्ञान और दर्शन ये वो काल है जब हम विश्व द्याले के बारे में पढ़ रहे हैं ये वो काल है जब हम वि दर्शन कह सकते हैं जीवन जीने की कला अब ये विज्ञान और दर्शन की बात होना ये तभी संबव है जब आदमी में सोचने की स्वतंतरता हो और सोचने की कूबत हो आखिर ऐसी क्या परिस्तियां बदली कि पूरु का मानौ मध्धिकाल का आदमी अब सोचने लगा था अब विज्ञानिक सोच तरक संगत विचार रखने लगा था क्योंकि विज्ञान का तरक से बड़ा घनिश संबंध है रीजिनिंग लॉजिक ये विज्ञान के अहम शब्द हैं इनका बोल बाला शुरू होता है इनकी प्रचुरता शुरू होती है तो आखिर ऐसा क्या था कि विज्ञान और दर्शन का प्रादुर्भाव हुआ या पुनरजन्म हुआ पुनरजागरण हुआ और इसमें जो सबसे अहम योगदान है वो अरब लोगों का था अरबों का इसमें बहुत बड़ा योगदान कॉंस्टेंटिनोपल आप देखेंगे इस पर टर्की ने 1453 में कबजा कर लिया था एक टाइम लाइन पर हम बाद में चर्चा करेंगे जिसमें कुछ-कुछ विशेश वर्षों पर हम एक नदर डालेंगे सर्तरी फिलहाल आप याद रखें 1453 वह वर्ष है जब एक बहुत भरी परिवर्तन योरप के नक्षे में होता है जब कॉंस्ट स्थिति यह तर्की जो है वह युनान पर कॉंस्टेंटिनोपल पर कब्जा करता है और उसके साथ क्या होता है वहां पर कब्जा करने के कारण तर्कियों द्वारा तुर्की के लोगों के द्वारा कब्जा करने के कारण युनानी सभिता में जो लोग जो अरब के लोग भागते हैं क्योंकि तुर्की के लोग एक तरीके से इन चीजों को कताई आदर नहीं देते थे तो तुर्की के आगमन के साथ, तुर्की की विजय के साथ, तुर्की द्वारा कॉंस्टेंटिनोपल पर विजय पाने के बाद जो सबसे बड़ा परिवर्तन आता है वो है यूनानी खेत्र से बहुत सारे ऐसे बुद्धी जीवियों का सहितिकारों का पलायन होना और इटली की तरफ भागना ये उनके द्वारा, तो ये कौन लोग थे? अरब लोग थे तो ये इटली की ओर जाते हैं, परणाम सुरूप क्या होता है? उनके विचार, उनका रहनसान, उनकी जीवनशाली, उनके वस्तरादी, उनकी वास्तुकला, उनकी सोज, ये इटली के लोगों को प्रभावित करत है, वहाँ जो सुपता वस्ता में थी, जो सब्विता, वो थोड़ी सी जागने लगती है, उसमें थोड़ी खलबली मस्ती है, अरब लोगों के विचारों से इटली के लोग प्रभावित होते हैं, और इस प्रभाव का प्रणाम क्या होता है? कि वे भी उस दिशा में सोचन तो इस प्रकार दोनों सब्विताओं के मिलन से एक नई सोच प्रारम होती है, जो पुनर जागरन बंद कहलाती है, पुनर जागरन के रूप में जिसे हम जानते हैं, ये जो यूनानी सब्विता से लोगों का जो भागना हुआ, ये एक बहुत अहम बिंदु है, इसलिए मै अब फिर से इसको दोराओंगा कि 1453 को आप याद रखें, यहवा वर्ष जब तुर्की ने सेल्जुक टर्क, सेल्जुक एक वंच है, सेल्जुक टर्क ने कांस्टेंटिनोपल पर कबजा किया, और इस कबजे के साथ जो परिवरतन हुए, ये एक राजनेतिक कबजा था, स और फिर दोनों सब्विताओं का एक तरीके से मिलन केंद्र बना इटाली, ठीक, सो हम अर्मियों के योगदान को पढ़ेंगे, इसके बाद अगला बिंदु जो हम पढ़ेंगे, कलाकार और यथार्थ वाद, यथार्थ मतलब जैसा है, सच्चाई जो है, उसको प्रगट कर पूर में क्या होता था, एक तो कलाकारों का कोई ना बाहुल ले था और ना कलाकारों की कोई इज़त थी, जो सामंत वादी काल था, उसमें तो इनलों का कोई स्थान नहीं था, क्योंकि सामंत वादी काल में सामंत और सैनिक, और सब से उपर धर्म से जुले हुए धर्म कला के नाम से कुछ विशेश बात नहीं जानते, साहित्य के नाम से भी कुछ नहीं जानते, संगीत के नाम से भी कुछ नहीं जानते, इसलिए इसे अंदकार युक कहते हैं, इसलिए हम इसे मध्य काल कहते हैं, इसलिए हम इसे आधुनिक काल नहीं कहते, कहते हैं न, साहित्य संगीत कला विहीन है, साक्षात पशुपुच्छ विशान हीन है, यानि जो सभिता साहित्य संगीत और कला से विहीन है, विरक्त है, वह एक ऐसे पशु के समाने जिसकी पूछ नहीं होती, कल्पना करिये कैसा, हर पशु की पूछ होती है, मतलब पश्यू का पूछ से बड़ा अटूट संबंध है तो यदि सब्विता अच्छी होनी है तो उसके पास साहित होना जरूरी है संगीत होना जरूरी है कला होना जरूरी है दुर्भाग से सामंत वादी युग में दुर्भागे से परंपरावादी यूग में ये सब नहीं था अब ये शुरू होता है तो और ये यथार्थता की बात करते हैं ये लोग एक ऐसी दुनिया की बात नहीं करते हैं जो दूसरी दुनिया है धर्म अधारित दुनिया है ये लोग भौतिक वादी दुनिया की बात करते हैं इस धर्ती की बात करते हैं यह थार्त की बात करते हैं हम कैसे हैं कौन हैं क्या हैं हम कौन थे क्या हो गए हैं और क्या होंगे अभी आओ विचारे आज मिलकर ये समस्याएं सभी कहते हैं न यह बहुत पस्तित पंक्ति है हिंदी साहित में हम कौन थे क्या हो गए हैं औ और क्या होंगे अभी आओ विचारें आज मिलकर ये समस्याएं सभी शायद इस दौर में यही कुछ हो रहा था कि वो विचार मंथन शुरू हुआ और उस मंथन का श्रेज आता है कॉंस्टेंटिनोपल पर राजनेतिक कब्जा तर्कियों द्वारा जिसका परिणाम वहां से बुद्धि जीवियों का कलाकारों का भागना पलायन होना भागना से अर्थ है पलायन होना वहां से उनका रवाना होना और इटली में आके बस जाना अब इटली में ही क्यों इसका मैं जिक्र कर चुका हूं यहां पर एक बात और बतानी होगी तो यथार्थ वाद आप बसे ऐसा क्या था इट्रली में कि कला कार वहा थे इसा नि बताया सामन्त-वादी युक का स्थान अब वानिज से जुड़े हुए लोगों ने व्यापारियों ने ले लिया था ये व्यापारी और वानिज से जुड़े हुए लोग कला के पार्खी ही थे कला की महत्ता जानते थे और इस प्रकार उन्होंने सहित्यकारों को कला कारों को प्रश्रे दिया शरण दिया और इसी प्रश्रे और शरण की खोज में ही तो ये लोग यूनान से निकले थे और इधर आये थे वहां की नगरी ये सब बिता इटाली की उन्हें रास आ गई थी और व्यापारियों के द्वारा जो नजरिया था इनके प्रती वो एक इज़त का नजरिया था तो इस प्रकार बाइज़त रहने के गुझाईश देखते हुए ये जो व्यापारी जो कलाकार थे वे वहां के बस गय थे ये अगला बिंदु होगा उमारे अध्यान का उसके बाद है वास्तुकला इस काल ने वास्तुकला में बहुत ही ज़्यादा परिवर्तन देखे वास्तुकला का अर्थ क्या है वास्तुकला मतलब भवन निर्माण से जुड़े हुई कला अंधकार युग में या मद्य काल में ऐसा कोई विशेश कारे नहीं हुआ लेकिन इस काल में जो आधनिक काल की जो आहट का समय होता है चौधवी पंद्रवी शताबदी उस समय हम देखते हैं कुछ ऐसे लोग हुए जो ऐसे कुछ कलाकारों की तरह कुछ साहित कारों की तरह ऐसे कुछ वास्तु विद्ध भी हुए जोनोंने अच्छे अच्छे भव्य भवनों का नर्मान किया जिसमें विज्ञान भी था जिसमें सोच थी जिसमें गनिद भी था और जिसमें उन भवनों की भव्यता भी थी शालीनता भी थी गरिमा भी थी वास्तु कला को किन लोगों ने प्रभावित किया इस पर हम अध्यान करेंगे जो अगला बिंदु होगा और अंतिम बिंदु हमारे अध्यान का प्रथम मुद्रित पुष्ट के मैंने आपको बताया कि साहित कार आदी वगर सब यहां पहुंचे मैंने यह बताया व्यापार बढ़ा मैंने आपको यह बताया कि विश्ट द्यालव में शिक्षा बढ़ी उसके बाद मैंने आपको फिर यह बताया कि नया दृष्टिकोंड जिसे मानवतावादी दृष्टिकोंड कहते हैं आखिर ये सब संभाव क्यों हुआ निश्चित रूप से जैसा मैंने बारंबार कहा है कॉंस्टिंट नोपल के हमले से इन लोगों का जहां आना होता है लेकिन मात्र आने से ही मात्र एक जगह से दूसरे जगह जाने से ही उनके विचार सभी जगह नहीं जा सकते ये तो प्रि कैसे आया हुए लोगों के विचार अब बड़ी तेजी से पुष्टकों के माध्यम से कागजी पुष्टकों के माध्यम से अब हजारों लोगों तक पहुंचने लगे पहले मेरे विचार मेरे तक ही सीमित होते थे या ज्यादा से ज्यादा मेरे दायरे में जो लोग हैं मे के माध्यम से और पचास लोगों तक तो जो गती थी मेरे विचारों के जाने की या एक दूसरे के विचारों के आदान प्रदान के वो बड़ी धीमी थी क्योंकि पांडू लिपियां ही रहती थी उस समय प्रिंटिंग प्रेस तो था नहीं कि हजारों कि एक मेरे विचारों को मैं हजारों किलो मीटर दूर हजारों मील दूर हजारों लोगों तक पहुँचा दूँ आज तो अमेरिका में एक पृस्तक छपती है और दस मिनट बाद वो नेट के माध्यम से मेरे पास यहाँ उपलब्ध हो जाएगी उस जमाने में ऐसा ही कुछ हुआ मुद्रन का जो आविशकार था प्रिंटिंग प्रिस का जो आविशकार था वह इन सारे बिंदों से शायद सबसे ज़्यादा एहम था क्योंकि यदि यह नहीं होती मुद्रन परणाली यदि नहीं आती तो यह सारे विचारों का आदान परण नहीं होता और यदि आदान प आदान से के घरशन से विचारों के आदान पदान की तकराहट से जो नए विचारा है वो नहीं आते इसलिए बच्चों अगला बिंदू जो होगा वह मुद्रित पुष्टकें इन सब पर सब बिंदूओं पर हम कुछ बड़े बड़े लोग के नाम भी पढ़ेंगे किन्हों ने क्या योगदान दिया ये भी जानेंगे और इस पकार ये जो साथ बिंदू हैं ये हमारे अध्य पर क्या है पुनर जागरन से हमारा ताटपर है इन साथ खेत्रों में परिवर्तन होना विचारों का परिवर्तन नई नई चीजें आना इन साथ खेत्रों में और यही पुनर जागरन हैं इन साथ मुख्य बिंदूओं के साथ-साथ कुछ अन्य बिंदू भी इसी के साथ ज और उनमें एक है महिलाओं की आकांक्षाएं इस काल ने महिलाओं में भी जागरूकता पैदा की सजगता लाई महिलाओं भी अपनी अहमियत समझने लगी समाज में उनके स्थान को लेकर एक तरीके से बदलाओ आजा महिलाओं की स्थिति को लेकर तो उनकी क्या आकांक्षाएं थी इस परिवर्तनी परिवर्तन युग में जब विचार बदल रहे थे इस पर अध्यान करेंगे इसाई धर्म के अंतरगत वाद विवाद यह अगला बिन्दू है हमारे अध्यान का इसाई धर्म के अंतरगत वाद विवाद क्या है देखिए इसाई धर्म, Christianity जिसे हम कहते हैं मूल रूप से वो Catholic धर्म था Catholics और 14-15 शताबदी में जैसा पोप और पादरियों की जब पकड़ कम होने लगी समाज पे पकड़ कम होने लगी धार्मिक रूप से उनका जो प्रभाव था वो कम होने लगा लोग उनको प्रश्ण करने लगे, लोग उनके अंद्य विश्वासों पर उंगली उठाने लगे लोग पादरियों के पोप आदी के जीवन शैली पर प्रश्ण उठाने लगे क्योंकि वे लोग बड़े विलास का जीवन जीने लगे थे तो इसके परिणाम स्वरूप क्या होता है कि जो कैथोलिक धर्म के लोग हैं वे इस तरह के प्रशनों को बरदाश नहीं करते समाज के दूसरे वर्ग द्वारा धर्म गुरूओं पर धर्या धर्म पर उठाये गए प्रशनों को ये बरदाश नहीं करते और इस पकार दोनों के बीच में तकराओ होता है तकरार होती है तकराओ होता है और अंतत्र क्या होता है कि जो समूह कैथोलिक विचारों का विरोध कर रहा था उसमें परिवर्तन चाह रहा था परिवर्तन के अभाव में ये लोग एक नई दिशा मोल में चले जाते हैं और एक इसाई धर्म के अंतरगत ही एक नया धर्म इस्थापित करते हैं जिसे प्रोटेस्टेंट कहते हैं इस पर भी हम आगे विस्तार से विचार करेंगे इनके बीच का जो तो अगला बिंद जो है इसाई धर्म के अंतरगत वाद विवाद इसाई धर्म का इस्लाम धर्म से टकराओ ये विशानी हैं ये तो हमने पूर में पढ़ा है इसाई धर्म के अंदर ही टकराओ अब आखिरे टक्राओ क्यों हुआ इसलिए क्योंकि यूनानी सब्विता से जो अरब लोग और वहां के लोग जो बुद्धी जीवी लोग आये वो अपने साथ ऐसे विचार लाए जिसमें धर्म पर प्रश्ण करने लगे थे और इस पकार उनके द्वारा लाए गए विचारों का परणाम यह हुआ कि जो ततकाली निशाई धर्म था उसके या जो पादरी लोग थे उनकी निश्ठा पर सवाल उठाने लगे जो पोप थे उनकी पकड़ कमजोर होने लगी तो अगला बिंदू यह होगा उसके बाद है कोपर निकसी क्रांती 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 क्या होता है क्रांती मतला बहुत तीवर परिवर्तन जब हम क्रांती शब्द का उप्योग करते हैं तो क्रांती के दो माइने हो दो उसके पहलू होते हैं पहला परिवर्तन क्रांती यह न तीवर परिवर्तन मौसम में जो बदलाव हो रहा है पिसले हजार साल से ये परिवर्तन तो है लेकिन तीवर नहीं है तीवर परिवर्तन मतलब कुछ दिनों में या कुछ महीनों में पूरी स्थितियां बदल जाना आमूल चूल परिवर्तन हो जाना और इन नो टाइम बिना क परिवर्तन को क्रांतिकारी परिवर्तन कहते हैं अब ये कोपर निकस क्या है हम अध्यान करेंगे फिलहाल इसको हम जान लें कि कोपर निकस वह पहला व्यक्ति था जिसने कहा कि यह प्रिथ्वी नहीं है जो पूरे ब्रह्मांड के केंद्र में है बलकि सूरज पूरे ब्रह्म प्रिथ्वी केंद्र में नहीं है पूरे ब्रह्मांड के सूरज है और सूरज के चारों और बाकी सब इस्थित हैं। इसको लेकर जो उहा पो हुआ इसको लेकर जो पूरी विचारध हरा जो बदली वह हमारे अध्धन का केंद्र रहेगा। इसलिए इसको कहते हैं। जो दहवी सदी में क्या यॉरप में पुनर जागरन हुआ था या कुछ और था। जिसे हम रेनेसा कह रहे हैं, पुनर जन्म कह रहे हैं, पुनर जागरन कह रहे हैं। क्या ये पुनर जागरन था या कुछ और था या पूरी तरह वो नई चीज आई थी। और यदि पुनर जागरन कह रहे हैं, तो क्यों। जैसा मैंने पूर में बताया, पुनर जागरन मतला फिर से जागना, ये फिर से जागना जो है, क्या ऐसा कहना इस काल के परवर्तनों के परिप्रेक्ष में, क्या ऐसा कहना उचित है, अंत में हम इसी का अध्यन करेंगे। बच्चों एक बार फिर इटली के नक्षे की ओर हम थोड़ा मुखातिर होएं, आप भी सोच रहोंगे कि बारं बार ये नक्षे का ध्यन क्यों करने की बात करते हैं। देखिए किसी भी चीज की प्रिष्ट भूमी, उस चीज के होने की और उस चीज के फायदे और नुक्सान के लिए आवश्यक है। प्रिष्ट भूमी के कारण ही कुछ घटना होती है, कुछ बैक ग्राउंड होता है न, उसके कारण ही कुछ घटना होती है। कल्मना करिये कक्षा में आपने जन्म दिन पर मिठाई बांटी, क्या अचानक आप ऐसा ताय करते हैं? कुछ प्रश्ट भूमी होती, कूछ बैक गराउन होता है, क्या बैक गराउन्ड हो सकता है इस मामले में? शायद आपने देखा है कि वहाँ पर मिठाईयां बाटी जाती है शायद आपके पेरेंट्स किसी विशिष्ट कारण से आपसे खुश हो गए हैं इसलिए आप मिठाई बाटना चाह रहे हैं शायद आप उस दिन की कख्षा में अध्यन से हटकर कुछ अन्य करने का प्रयास कर रहे हैं अन्य गति विदी चाहे आनंद के लिए चाहे एक रूपता से हटने के लिए तो यह जो तीन चीजें बताईए क्या है यह प्रिष्ट भूमी है तो प्रिष्ट भूमी किसी भी चीज को समझने के लिए बहुत जरूरी है कारणों को जानने के लिए किसी भी घटना के कारण को जानने के लिए प्रिष्ट भूमी आवच्चक है और इतिहास में भागोलिक अध्ययन अपरिहारे है यदि आपको इतिहास सही समझना हैं, तो किसी भी अध्याय का प्रारम करने से पूर्व, आप अच्छी तरह उसके नक्षों को पढ़ें, उस विशे से सम्मंदित नक्षों पर एक अच्छी गहरी नजर डालें, सरसरी भी नहीं गहरी, तो चलिए हम नक्षे को एक बार फिर देखें, देखें, तीन तरफ से घिरा हुआ है, जो आप देख रहे हैं, इटली का आकार लंबा है, और तीन ओर समुद्र है, जिसमें भूमध्य सागर को आप देखिए, भूमध्य सागर का जो खुला रास्ता दिख रहा है, जिससे लगा हुआ से बहुत सा व्यापार होत तो यह देखिए आप देख सकते हैं कि इटैली तीन और समुद्र से घिरे होने के कारण एक खास इस्थान रखता है इसके बाद आप देखेंगे कि कितने सारे शहर वहां दिख रहे हैं रोम उसके बाद फ्लॉरेंस विबलानिया वेनिस पाड़ुआ जनीवा और रोम तो रोमन सब्विता के नाम से प्रसिद्ध है और इटली के राजधानी भी है वरत्मान में तो ये नक्षा आपको जो दिख रहा है इसको अच्छी तरह बैठा लें और ये इटली के ऊपर एदियाब जाते हैं तो स्विस संग लिखा हुआ है यानि स्विद्धर लेंड होता था उसी के पास फ्रांस है उसी के पास जामनी है और फिर और उत्तर में इंगलेंड है प ये स्थिति को आपको बहुत अच्छी तरह समझ लेना है अब ये जो आप इतने सारे जो स्थान देख रहे हैं नाम ये बताता है कि नगरों के नगरों का विकास इस काल में बहुत हुआ और मैं जिस बिंदू को छूने जा रहा हूँ वह है पहला बिंदू हमारे अध्यन खेतर का नगरों का पुनरुथान इन नगरों के पुनरुथान याने पुनर जन्म फिर से इन नगरों का सामने आना फिर से इन नगरों की महत्ता बढ़ना फिर से इन नगरों का केंदर ब उन कारणों पर चर्चा करें तो जैसा मैंने कहा कि पुनर जागरन की शुरुआत इटेली से मानी जाती है और इटेली से मानी जाने का कारण है कि वहां नगरों का विकास हुआ नगरों का पुनर विकास हुआ बलकि हम कहेंगे वो ज्यादा उचित होगा और इस विकास का कार या जो रोमन समराज था बाइजन्टाइन समराज था और इसलामी देशों के बीच इटली का तटवर्ती बंदरगाह आपको दिखाई दे रहा है इसके बाद मंगोल खित्र को देखिए यहां आप मंगोलिया जिसे कहते हैं आज वरतमान में वो खित्र मंगोल कहलाता था जिस प्रवृति के थे बड़े हिंसावादी थे चंगेश खान तैमूर लंग यह इसी खित्र के थे तो इन दोनों के बीच में मंगोल जो सिल्क रूट बना चीन पर इनकी सत्ता थी उसके बाद जो पूरा मार्ग था वो पूरे मार्ग पर इन्होंने जो कबजा किया था उसके क कारण इटाली की बहुत महत्पूर्ण भूमिका हो गई थी इसके साथ ही अब व्यापार और वैग्यानिक उन्नती व्यापार और सहितिक उन्नती व्यापार और कला की उन्नती के कारण भी यह नगर बड़े विकसित हुए और विकसित होते होते एक दौर आता है जब हम पा प्रफ़वादी प्रथा लगबक समाप्त प्राय है। राजा की पकड कमजोर हो चुकी है। और राजा की जनता पर कमजोर पकड का फाइदा ये नगर उठाते हैं और एक तरीके से ये नगर अपना स्वतंतर अस्तितु बना लेते हैं। जिन नगरों के जिन शहरों के मैंने नाम लिये ये शहर एक तरीके से स्वतंत्र शहर हो गया और इसलिए नहें कहा जाने लगा नगर राज्ज राज्ज लेकिन नगरों का राज्ज छतीज गड़ जैसा भागुलिक शेतर नहीं जो नगर था वह स्वैम में एक राज्ज था अंग्रेजी में उसे कहते हैं City State, तो ये लोग City State का रूप अपना लिए, एक स्वतंत्र विचारधारा लेके चलने लगे, हर शहर अपने तहीं किसी न किसी गतिविदी का केंदर था, व्यापारिक गतिविदीयां तो थी ही इन सब जगहों पर, पर इसके अलावा कुछ शहर विश्व द्यालेओं के कारण परसिद थे, कुछ शहर अपनी वास्तुकला की गतिविदीयों के लिए परसिद हुए, कुछ शहर साहितिक गतिविदीयों के लिए परसिद हुए, जिनके बारे में हम और पढ़ेंगे, लेकिन तात्पर कहने का ये है, कि इस काल में जो नग राज्य का रूप ले लिया जो केंदरी सत्ता थी राजा के रूप में वो तो वैसी सामंती काल में कमजोर हो चुकी थी क्योंकि सामंत लोग बड़े तक्शक्तिशाली हो गए थे सेना तो सामंतों के पास थी जो राजा था वो सामंतों की सेना पर निर्वर था अब सामंत भी प्रजा के बीच का समवाद बढ़ गया ये बहुत अहम बिंदु है पूर में क्या होता था राजा और प्रजा के बीच में सामंत वर्ग था जो बड़ा प्रभावशाली वर्ग था और ये सुनिश्चित करता था कि जनता और राजा के बीच में कितना संपर्क रहे और संपर सामंत वाद, समापत तो राजा और प्रजा के बीच में जनने केंद्र, केंद्री सत्ता और जन्ता के बीच में डारिक्स परक होता है, जिसका बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है, positive प्रभाव परता है, तो नगरों का इटली में नगरों का पुनरत्थान, ये पहला बिंदू जिसको हमने समझने की कोशिश की ये नगर कैसे थे पहला तो मैंने बताए नगर राज्य थे इतने इतने शक्तिशाली हो चुके थे इतने अहम हो चुके थे कि वे अपना स्वतंत्र अस्तित्व बनाने में सफल थे और प्रमुख नगरों की बात करें तो सबसे ज़्यादा महत्पूर्ण था Venice, Florence और Geneva Venice, Florence और Geneva ये सबसे ज़्यादा महत्पूर्ण थे दूसरे शहर भी कोई कम महत्पूर्ण नहीं पर किसी दूसरे कारणों से महत्पूर्ण हुए इसके साथ ही हम देखते हैं इस काल में जो मैंने कहा कि धर्मादिकारी और सामंती प्रभाव कम हुआ और ये जो शहर हैं वे वानिजी केंदर और व्यापारिक केंदर बन गया है और इसके साथ ही साथ कला, साहित और संगीत के के लिए भी जाने जाने लगे कला, साहित और संगीत के लिए भी ये जो चित्र हैं ये जाने जाने लगे नगरों के पुनुर्थान के बाद अगला बिंदु विश्व द्याले तथा मानवतावाद ये मानवतावाद एक विचार धारा है एक विचार धारा का अर्थ क्या होता है एक तर्खास तरह की सोच उस सोच में एक उद्देश होता है अंत में और उस उद्देश को पाने के रास्ते रहते हैं रास्ते बताये जाते हैं आज के परिप्रेक्षमेदी हम विचार धाराओं की बात करें तो एक साम्मेवादी विचारधारा है, जिसे कम्मिनिजम बोलते हैं, जिसका जिक्र राजनीती विज्ञान में बारंबार हुआ है, एक पूंजी वादी विचारधारा है, अर्थार्थ, कैपिटलिजम, ये अर्थिक विचारधारा है, इसके बाद समाजवाद है, ऐसे कई विचार धाराएं आधुनिक काल में सुनने को आती हैं इस काल में हम देखते हैं मानवता वादी विचार धारा और उसका विश्व द्याले से संबंध जैसा मैंने पूर में बताया कि योरोप के सबसे पहले इटली खेतर में इटली के देश में वहां पर युनान से आये अलंगो के कारण विभिन्न तरह की विचार धारागों का संमिलन हुआ आदान-पदान हुआ सोच विचार हुआ और परणाम क्या हुआ कि एक नई विचार धाराएं सामने आई इन विचारधाराओं को हवा देना इन विचारधाराओं को पालना ये विष्ध द्यालेों में मुख्यूरुप से होता इटाली योरोप के सबसे पहले होने वाला राज्य है देश है जिसमें विश्वद्याले स्थापित हुए योरोप के सबसे पहले विश्वद्याले इटाली के शहर में स्थापित हुए और मुख्य रूप से शहर जो है वह था पाडुवा आप देखिए नक्षे में सबसे उपर देख रहा है पाडुवा ये मूल रूप से शैक्षनिक गतिविदियों के लिए शहर प्रसिद था मैंने आपको जिक्र किया ने कि कुछ शहर वानजी दृष्टी से कुछ शहर कला स शाहित की दृष्टी से और कुछ शहर किसी अन्य दृष्टी से प्रसिद हुए पाडुवा जो है वह शैक्षनिक केंद्र की रूप में बहुत प्रसिद हुआ इन विश्द्यालों में पाडुवा के लावा जो अन्य स्थानों में भी थे जहां इटली में वैसी सब से पह यह याद रखने की चीज नहीं है कानून का सबसे महत्पूर्ण विश्य होने का कारण क्या हो सकता है क्योंकि देखिए युनानी सब्विता और उसके साथ युनानी परंपराएं आई इटली में और इधर रोम की सब्विता रोम की परंपराएं वैसे ही थी अब जब यु तो इटली के लोगों ने जब सोचना शुरू किया कि हम किस तरह का देश किस तरह की सब्विता हम चाहते हैं तो उन्होंने पाया कि उनके पूर्व की सब्विता याने रोमन सब्विता बहुत प्रसिद्ध थी बहुत अच्छी थी दुरभागय से अंधकार युग में रो प्रभी सब्विता से प्रभावित होकर यूनानी विचारों से प्रभावित होकर उन्होंने रोमन सब्विता के पुराने विचारों का भी अध्यान करना शुरू किया और इस गहन अध्यान के निचोड के रूप में ये बात साफ हुई कि कानून एक बहुत अहम खेतर होता ह और वो कानून के पीछे कुछ सोच रहती है, हर कानून के पीछे कुछ सोच रहती है, तो यदि हमको अपनी सोच के अनुसार समाज को बनाना है, तो सर्पतम हमें कानून बनाने होंगे, कानूनों का अध्यन जरूई होगा, और दोनों सब्विताओं के कानून थोड़े अलग ही थे इनका सम्मिष्रन कुछ निकालना होगा तो इसलिए विधी शास्त्र का अध्यान सबसे महत्पूर्ण विशयव बन गया और इसका कारण जैसे मना अच्छ दूसरा कारण एक और दोनों अरबी सब्विता के या युनानी सब्विता के परंपराओं का अध्यान और पुरानी रोमन सब्विता का सामने आना गहन अध्यान के प्रणाम शरूप ये तो एक कारण हुआ कानून के महत्ता का दूसरा कारण ये था कि जो व्यापार होते थे, जिस व्यापार और वानजी की गतिविदियों के कारण, ये शहर इतने बढ़ रहे थे, पनप रहे थे, पल रहे थे, और विकसित हो रहे थे, अब ये जरूरी हो गया था, कि किसी तरह का कानून बनाया जाए, इन वानजी की गतिविदियों और व्यापा इसकी जॉब प्रोफाइल कुछ अलग होती है लेकिन आपके विल इतना जान लीजे कि वकीलों की जुरत पढ़ने लगी है जो व्यापार के तहत जो कई मुद्दे उढ़ते थे लेन देन के मुद्दे क्या है वो माल का विलंब से आना उसका सजाक परणाम क्या होगा चाहे वो पैसे के रूप में उसका कर के रूप में उसका क्या प्राउधान होगा क्यों कर कितना कर टैक्स कर मने टैक्स तो ये सब को लेकर वकीलों की बहुत जरुद पढ़ने लगी नोटरी की जरुद पढ़ने समझोता होने नोटरी का जो है वो दो पक्षों के बीच में जो स और समझोते की आवश्यक्ता अंतर राजी अंतर क्षेत्री व्यापार और वानिज के मद्दे नजर कानून की जरुद बहुत पढ़ने लगी तो ये दूसरा कारण हो गया अब जो कानून का अध्यान हुआ वो मैंने आपको बताया बारं बार इशारे से की रोमन सभिता की ओर जब उनकी नजर पढ़ी याने पाँचवी सदी के पूर्व की रोमन सभिता अंधकार युग के प्रारंब होने के पूर्व का जो रोमन सभिता थी उसका जब अध्यान तो कानून का अध्यान रोमन संस्कृति के संदर में प्रारम हुआ क्योंकि मूल रूप से इटैली जो है वह रोमन सभिता का परिचायक था वह रोमन सभिता का लीडर था तो रोमन सभिता को बद्दी नजर रखके कानून का अध्यान प्रारम हुआ और अगला बिंदु जो म मानवतावाद और विश्द्याले के ताहत है वह है पेट्रार्क द्वारा प्राचीन योनानी और रोमन रचनाओं के अध्यान पर जोड़ दिया गया पेट्रार्क बहुत प्रसित मानवतावादी विचारक था उसकाल का पेट्रार्क उसने इस बात पर जोड़ दिया कि किसी यूनानी कानूनों और रोमन कानूनों का अध्यान किया जाए इनकी रचनाओं का अध्यान किया जाए और उससे जो सम्मिश्रण निकलता है उसे कानून का अमली जामा पहनाया जाए